मैं अभी भी चार घंटे हो चुके हैं, राची एरपोर्ट के अंदर ही मुझको रोक कर रखा गया है, डिटेन करके रखा गया है, बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा यहां तक कि जो मीडिया के लोग हैं, उनसे भी बात नहीं करने दी जा रही है, मुझे नहीं पता कि इस प परिवार से मिलने के लिए आयों उनके दरवाजे पे खड़ा होने के लिए आया हूँ किसी को मिलने से रोका नहीं जाता क्यों रोका जा रहा है और मुझे मत रोकिये अपराधियों को रोकिये को रोकिये तुष्टी करन के आगे सरेंडर कुती हुई सत्ता को रोकिये पूरी दुनिया से लगबग डेड़ हजार से जादा लोगों ने 14 लाख रुपे इखटे किये हैं रुपेश पांडे जी के परिवार के लिए जो उनके बैंक के खातों में शिफ्ट किये जाएंगे ट्रांसफर किये जाएंगे परिवार को ये जानकारी देनी थी समझना था कि कोई कानूनी मदद की आवश्चकता है माता जी मांग कर रही है कि हत्यारों को फासी मिलनी चाहिए ये प्राथमिक्ता है सरकार की शायद मुझे रोकने में न लग करके ये नियाय सुनिश्चित करवाकर रहेंगे और इस प्रकार से बंद करके लोगों को मिलने से रोक के इंटरनेट बंद करके इस प्रकार से ये मामला आप दबा लेंगे ये गलत फेहमी है ऐसे ही लेटेस निज दिखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जुरू दबाएं